स्वागत है आपका फिर से हमारे चैनल में। और आज हम लोग बात करने वाले हैं सीटीईटी एग्ज़ाम के बारे में और इसके पाठ्यक्रम के बारे में। तो सबसे पहले तो बात करते हैं ये एग्ज़ाम है क्या, तो ये सेंट्रल टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट इसको कहते हैं। और बहुत से बच्चे परेशान रहते हैं कि उनको हिंदी में इसका सिलेबस मिल जाए, तो ये वीडियो सिर्फ उसी चीज़ को पूरा करने के लिए बनाया गया है। तो आप यहाँ देख पा रहे होंगे कि केंद्रीय प्राथमिक शिक्षक के पद पर नियुक्त होने के लिए सीटीईटी केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा देना ज़रूरी होता है और इसको पास करने पर हमें एक प्रमाण पत्र दिया जाता है। ठीक है, इसके लिए बहुत से उम्मीदवार अप्लाई कर सकते हैं जिन्होंने बीएड या बीटीआई की परीक्षा पास की हो। अब ये क्या है, इसमें दो पेपर होते हैं। एक तो पेपर होता है पहली से पाँचवीं के लिए और दूसरा पेपर होता है छठवीं से आठवीं के लिए। ठीक है, तो जो पहला पेपर होता है उसका जो सिलेबस होता है वो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि इसमें पाँच विषय होते हैं। पहली तो होती है आपकी बाल विकास, ये दिख रहा होगा आपको, जो तीस नंबर का होता है, तीस ही प्रश्न होते हैं इसमें। फिर भाषा वन यानी हिंदी, भाषा टू यानी इंग्लिश, भाषा चौथ यहाँ पे आती है गणित, और फिर आता है आपका पर्यावरण। इन सभी में आपको तीस तीस प्रश्न आते हैं और तीस ही नंबर के ये होते हैं। टोटल डेढ़ सौ नंबर का पेपर होता है और उसको सॉल्व करने के लिए हमको डेढ़ सौ ही मिनट दिए जाते हैं। अब हम लोग आगे बात करते हैं कि जो दूसरा पेपर होता है वो कैसा होता है। तो दूसरा पेपर भी डेढ़ सौ ही नंबर का होता है, डेढ़ सौ मिनट होते हैं इसको हल करने के लिए। और इसका सिलेबस कुछ इस प्रकार होता है कि इसमें आप देख रहे होंगे वही बाल विकास तीस नंबर की, भाषा इंग्लिश या हिंदी, भाषा दो इंग्लिश, और जो चौथी भाषा होती है उसमें साठ नंबर का पेपर होता है। ठीक है, चौथे विषय में गणित और विज्ञान साठ नंबर की आती है, या फिर आप इसके अलावा सामाजिक अध्ययन को भी चूज़ कर सकते हैं, जो कि साठ प्रश्न आते हैं साठ नंबर के। ठीक है, तो इस तरीके से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। अब आते हैं इसके पैटर्न से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। तो सीटीईटी की परीक्षा दो चरणों में आयोजित होती है। दोनों ही चरणों के सभी प्रश्न वैकल्पिक होते हैं, मतलब ऑब्जेक्टिव वाले प्रश्न आते हैं कि एक प्रश्न रहेगा उसके चार उत्तर होंगे। और जो अभ्यर्थी प्राथमिक शिक्षक बनना चाहते हैं उन्हें केवल पेपर वन की परीक्षा देनी होती है। लेकिन जो अभ्यर्थी कक्षा एक से कक्षा पाँच तथा कक्षा छः से कक्षा आठ के वर्ग के शिक्षक बनना चाहते हैं उन्हें पेपर एक और दो दोनों की परीक्षा देनी होती है। और अभ्यर्थियों को साठ प्रतिशत अंक कम से कम प्राप्त करने पड़ते हैं, तभी उन्हें उसके योग्य या उसके मुताबिक माना जाता है। ठीक है, अब एक इंपॉर्टेंट चीज़ कि इसमें आरक्षण का कोई लाभ प्रदान नहीं किया जाता। सभी परीक्षार्थियों को उत्तीर्ण होने के लिए न्यूनतम अंक प्राप्त करना होते हैं। इसके बाद भर्ती परीक्षा के तहत विभिन्न राज्यों में भर्ती संस्थानों द्वारा उम्मीदवारों को आरक्षण की सुविधा प्रदान की जाती है। और हमें ये ध्यान रखना चाहिए कि सी टेट मूलतः एक योग्यता परीक्षा है, ठीक है। मतलब ये एक एलिजिबिलिटी टेस्ट है कि आप उस नौकरी के लिए एलिजिबल हो गए हैं। जब वो नौकरी मिल निकलेगी तो उसमें आपको अपना मार्कशीट लगाना पड़ेगी और आप उसकी मेरिट के हिसाब से सेलेक्ट हो सकते हैं। अब इसका जो प्रमाण पत्र है वो सात सालों के लिए वैलिड होता है कि आप सात साल तक उसको कहीं भी या किसी भी एग्ज़ाम में लगा सकते हैं। पर लोग क्या करते हैं कि बार बार परीक्षा देते रहते हैं अच्छे से अच्छे नंबर लाने के लिए, तो हम सभी ऐसा कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं इसके डिटेल्ड सिलेबस के बारे में, ठीक है। तो पहला पेपर जो कि एक से पाँचवीं क्लास तक के लिए होता है, उसमें हमें सबसे पहले सीडीपी यानी कि बाल विकास देखना होता है। बाल विकास के भी तीन चरण होते हैं, तो पहले चरण में हमको पढ़ना है बाल विकास की अवधारणा और अधिगम के साथ इसका संबंध, इसके बारे में, बालकों के विकास के सिद्धांत, अनुवांशिकता और पर्यावरण का प्रभाव, समाजीकरण की प्रक्रिया, पियागेट, कोहलबर्ग और वाइगोत्स्की के निर्माण और महत्वपूर्ण दृष्टिकोण, बाल केंद्रित और प्रगतिशील शिक्षा की अवधारणा, ठीक है, बौद्धिकता के निर्माण में का विवेचित संदर्भ, बहु बहुआयामी बौद्धिकता, भाषा और चिंतन, और एक सामाजिक निर्माण के रूप में लिंग, यानी इसकी भूमिकाएँ क्या हैं, पूर्वाग्रह क्या है, शैक्षिक व्यवहार क्या है, व्यक्तिगत विभिन्नता, अधिगम का मूल्यांकन, शिक्षार्थियों की तैयारी का स्तर मूल्यांकन इत्यादि चीज़ें। अब इसमें दूसरा पॉइंट जो आता है वो आता है आपकी समावेशी शिक्षा की अवधारणा। तो गैर लाभप्रद शिक्षार्थियों सहित विभिन्न पृष्ठभूमि के शिक्षार्थियों की आवश्यकताओं को समझना, अधिगम संबंधी समस्याएँ और प्रतिभावान शिक्षार्थियों की आवश्यकताओं को समझना, ये चीज़ें भी इसमें शामिल होती हैं। और जो इसका तीसरा भाग है सीडीपी का, वो है सीखना और शिक्षा शास्त्र, यानी बालक किस प्रकार सीखते हैं और सोचते हैं, अध्यापन की बुनियादी प्रक्रियाएँ, बालकों में अधिगम की वैकल्पिक संकल्पना, बोध और संवेदनाएँ, प्रेरणा और अधिगम, अधिगम में योगदान देने वाले कारक। तो ये है आपकी सीडीपी। इसके बाद आपकी आती है प्रथम भाषा, जो कि है हिंदी, पेपर का दूसरा भाग। इसमें आपको पढ़ना है सबसे पहले अपठित गद्यांश, उसके बाद आपको व्याकरण पढ़नी है। अपठित गद्यांश की बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस करना ज़रूरी है। फिर आती है भाषा शिक्षण के सिद्धांत, सुनने और बोलने की भूमिका यानी भाषा का कार्य, फिर किसी भाषा शिक्षण में व्याकरण की भूमिका, भाषा कौशल, भाषा की समझ और प्रवीणता का मूल्यांकन।
अब इसमें फिर उसके बाद पढ़ते हैं शिक्षण, टीचिंग क्या होती है, उसमें शिक्षण सामग्री के बारे में, पाठ्य पुस्तक, बहुमीडिया सामग्री, बहुभाषी संसाधन और अंत में हमको पढ़ना है उपचारात्मक शिक्षा के बारे में। इसके बाद हम लोग बात करते हैं लैंग्वेज सेकंड यानी कि इंग्लिश की। तो इसमें आपको पढ़ना है लर्निंग एंड एक्विजिशन, फिर अनसीन पैसेज के बारे में, grammar, principle of language teaching, role of listening and speaking यानी वही language work, role of grammar in teaching language. फिर आते हैं आपके language skill, assessment of language comprehension and proficiency. फिर आती है आपकी वही टीचिंग, और इसमें वही टेक्स्ट बुक है, मल्टीमीडिया मटेरियल, मल्टीलिंगुअल रिसोर्सेस, और लास्ट में आपको पढ़ना है रेमेडियल टीचिंग के बारे में। तो ये हो गई आपकी लैंग्वेज सेकंड। फिर बात करते हैं इम्पोर्टेंट टॉपिक यानी कि मैथ की। तो इसमें आपको पढ़ना है सबसे पहले ज्यामिति के बारे में, फिर आकार और स्थानिक समझ के बारे में, हमारे चारों ओर विद्यमान ठोस पदार्थ, फिर पढ़ना है आपको नंबर्स यानी कि संख्याओं के बारे में, जोड़ना और घटाना, गुणा करना, विभाजन करना, मतलब बेसिक जो गणित होती है, और फिर मापन के बारे में, भार के बारे में, समय, और आता है इसके बाद परिमाण। फिर आंकड़ा प्रबंधन, पैटर्न राशि, पैटर्न बहुत ज़्यादा नहीं आते हैं पर आ भी सकते हैं क्वेश्चन। अंक गणित के बारे में, फिर आती है आपकी पेडागॉजी ऑफ गणित यानी गणित और तार्किक सोच की प्रकृति, पाठ्यक्रम में गणित का स्थान, गणित की भाषा कैसी होती है, सामुदायिक गणित, औपचारिक और अनौपचारिक तरीकों के माध्यम से मूल्यांकन। फिर आती हैं शिक्षण की समस्याएँ, त्रुटि विश्लेषण और सीखने और शिक्षण से संबंधित पहलू, नैदानिक और उपचारात्मक शिक्षण। फिर इसका अंतिम विषय या टॉपिक जो होता है वो होता है पर्यावरण अध्ययन। इसमें हमको पढ़ना है परिवार और मित्र के बारे में, संबंध, कार, खेल, पशु, पौधे, फिर भोजन और आश्रय, क्या खाते हैं, कहाँ रहते हैं, उसके बाद जल, भ्रमण, वे चीज़ें हैं जो हम बनाते हैं और करते हैं। फिर आपका आता है पर्यावरण अध्ययन की अवधारणा और कार्य क्षेत्र, फिर पर्यावरण अध्ययन का महत्व, एकीकृत पर्यावरण अध्ययन, फिर उसके बाद पर्यावरण अध्ययन और पर्यावरण शिक्षा। फिर आता है सीखने के सिद्धांत, विज्ञान और सामाजिक विज्ञान से संबंध, अवधारणाओं को प्रस्तुत करने के दृष्टिकोण, क्रियाकलाप, चर्चा, शिक्षण सामग्री, टीचिंग एड्स और समस्याएँ, इन सभी के बारे में हमको पढ़ना है पर्यावरण के अंतर्गत। इसके आगे अब हम लोग बात करते हैं CTET के पेपर दो के सिलेबस के बारे में। तो पेपर दो का जो CDP का सिलेबस है वो बिल्कुल सेम होता है, उसमें हमको कुछ भी नहीं करना है CDP के सिलेबस में, और हम सिर्फ इसको देख लेंगे। इसमें कुछ चीज़ें जैसे अधिगम में योगदान देने वाले कारक क्या होते हैं, गणित, गणित इसकी थोड़ी सी गणित एवं विज्ञान क्योंकि जुड़ जाती है इसमें छठवीं से आठवीं स्तर की, तो इसमें थोड़ा सा हमको देखना है। जैसे अंक गणित आती है इसमें, बीज गणित आती है, ज्यामिति है, क्षेत्रमिति है, आंकड़ा प्रबंधन है। फिर आपका आता है गणित एवं तार्किक सोच की प्रकृति। पाठ्यक्रम में गणित का स्थान, गणित की भाषा, सामुदायिक भाषा, ये सभी चीज़ें वो हैं जो भी हम लोगों ने देखी थी। बात कर लेते हैं विज्ञान की। तो विज्ञान में देखिए आपको पढ़ना है भोजन के बारे में, सामग्री, जीवन, जीव जंतुओं की दुनिया, सचल वस्तुएँ, लोग और विचार, चीज़ें कैसे कार्य करती हैं, विद्युत और करंट, चुंबक, प्राकृतिक पद्धति, प्राकृतिक संसाधन, विज्ञान की प्रकृति और संरचना, प्राकृतिक विज्ञान, लक्ष्य और उद्देश्य, विज्ञान को समझना और सराहना करना, दृष्टिकोण, एकीकृत दृष्टिकोण, अवलोकन, प्रयोग, खोज, विज्ञान की विधि, नई खोज, पाठ सामग्री, सहायता सामग्री, मूल्यांकन, संज्ञानात्मक, मनोप्रेरक, भावात्मक समस्याएँ, उपचारात्मक शिक्षण। इसके अलावा हम बात करते हैं सामाजिक अध्ययन की। अगर विज्ञान और गणित नहीं लिया है आपने और आप सामाजिक अध्ययन लेते हैं तो उसमें आपको क्या पढ़ना पड़ेगा। तो सबसे पहले इसका पार्ट आता है इतिहास। इसमें आपको पढ़ना है कब, कहाँ और कैसे कोई चीज़ हुई, प्रारंभिक समाज, कृषक, पशुपालक एवं चरवाहे, प्रथम शहर, प्राथमिक राज्य, नए विचार, प्रथम साम्राज्य, दूरस्थ भूभागों के भूभागों के साथ संपर्क, राजनीतिक गतिविधियाँ, संस्कृति और विज्ञान, नए सम्राट और साम्राज्य, दिल्ली के सुल्तान, वास्तुकला, साम्राज्य का सृजन, सामाजिक परिवर्तन, क्षेत्रीय संस्कृतियाँ, कंपनी शासन और स्थापना, ग्रामीण जीवन और समाज, उपनिवेशवाद और जनजातीय समाज, अठारह सौ सत्तावन अंठावन का विद्रोह, महिलाएँ और सुधार, जाति व्यवस्था को चुनौती, राष्ट्रवादी आंदोलन, स्वतंत्रता के पश्चात भारत, इन सभी चीज़ों के बारे में। सेकंड नंबर पर आती है आपकी ज्योग्राफी यानी कि भूगोल। इसमें पढ़ना है विज्ञान के रूप में भूगोल, ग्रह, सौरमंडल में पृथ्वी, समग्रता में पर्यावरण, वायु एवं जल, मानव पर्यावरण संसाधन एवं कृषि, और फिर है सामाजिक और राजनीतिक जीवन। तो इसमें हमको विविधता के बारे में पढ़ना है, सरकार के बारे में पढ़ना है, स्थानीय सरकार, आजीविका हासिल करना, लोकतंत्र, मीडिया, लिंग भेद समाप्ति, संविधान, संसदीय सरकार, न्यायपालिका और सामाजिक न्याय और सीमांत लोग। और अंत में हम लोग पढ़ेंगे इसके जो पेडागॉजिकल मुद्दे हैं यानी अध्यापन संबंधी मुद्दे, उनके बारे में कि सामाजिक विज्ञान या सामाजिक अध्ययन की अवधारणा और प्रकृति, कक्षा कक्ष की प्रक्रियाएँ, गतिविधियाँ और व्याख्यान, विवेचित सोच का विकास करना, पूछताछ, अनुभवजन्य साक्ष्य, सामाजिक विज्ञान और अध्ययन पढ़ाने की समस्याएँ, स्रोत, प्राथमिक और माध्यमिक परियोजना कार्य मूल्यांकन इत्यादि के बारे में। अब देखिए, हमने जो अभी पढ़ा उसमें सभी चीज़ें CTET के सिलेबस के बारे में हैं, पर जो भी चीज़ दिखाई गई वो सब विषयवार टॉपिक दिखाए गए हैं, उनके सब टॉपिक्स भी हो सकते हैं। ठीक है, तो इसमें हम कुछ चीज़ें फिर से एक बार रिपीट कर लेते हैं कि जितने भी प्रश्न इस परीक्षा में आते हैं वो आते हैं एमसीक्यू के माध्यम में, यानी कि बहुविकल्पीय प्रश्न होते हैं। इसमें कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है। ठीक है, मतलब गलत प्रश्न के आपके नंबर कटेंगे नहीं। डेढ़ सौ प्रश्न टोटल पूछे जाते हैं और डेढ़ सौ ही नंबर होते हैं और टोटल टाइम ढाई घंटे यानी कि डेढ़ सौ मिनट का होता है। तो ये थी आपकी CTET का एग्ज़ाम और मुझे ये उम्मीद है कि आपको सभी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। और अभी भी कोई चीज़ अगर डाउट है या कोई चीज़ समझ में नहीं आई है तो आप हम लोगों से कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं या हमारे ग्रुप के माध्यम से भी आप हम तक पहुंच सकते हैं और अपने प्रश्नों को पूछ सकते हैं। तो ये वीडियो यहीं तक। अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और ये वीडियो अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करें जो CTET का एग्ज़ाम देना चाहते हैं या उन्हें कोई भी परेशानी है CTET की परीक्षा देने में, तो इस वीडियो के माध्यम से वो अपने बहुत सारे प्रश्नों के उत्तर पा सकते हैं। धन्यवाद।